जय हिंद दोस्तों, Bihar police fireman से रिलेटेड आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। पिछली वीडियो में मैंने आपको सारा कुछ बता दिया था कि कैसे क्या आपका आगे का प्रोसेस होने वाला है। कल की डेट में जो है आपको एक नोटिफिकेशन भी देखने को मिला होगा शाम तक। ये जो नोटिफिकेशन है खैर ऑफिशियल है, लेकिन आप लोगों के लिए जो है अनऑफिशियल है, क्योंकि ये जो है किसी वेबसाइट पे देखने को नहीं मिली है। और जितनी सारी फर्दर जो भी नोटिफिकेशन होगा, कोई भी नोटिफिकेशन जो है आपको किसी वेबसाइट पे देखने को नहीं मिलेगी। ये जो होगा अनऑफिशियल होगा, ये आपको पेपर के माध्यम से मिलेगा या आपको जाके वहां फायर ऑफिस पता करना होगा उसके थ्रू मिलेगा, या आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हो और हमसे भी वो जो है नोटिफिकेशन को ले सकते हो। देखिए कल का जो नोटिफिकेशन है उसमें आपको बताया गया है, लेआउट बताया गया है कि कैसे वहां जाइएगा। जैसे 20 तारीख से आपका योगदान होना है तो वहां पे जाइएगा तो कैसे आपको सिस्टम देखने को मिलेगा। मैंने ऑलरेडी अपने पिछले वीडियो में आपको मैं बता दिया था, ठीक उसी प्रकार से जो है ये आपको पीडीएफ में भी देखने को मिलेगा कि चार तरह के टेबल बनाए गए हैं और चारों टेबल पर किस किस तरह का आपका जांच होगा सब कुछ बताया गया है। तो वीडियो हम लोग पूरा डिटेल में बात करेंगे उसके बारे में, और आप लोगों का बहुत सारा भर भर के क्वेश्चन है उसके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। तो वीडियो जो होगा आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो कंफ्यूज हैं कि सर हमको कब जाना है, तो सभी का जो है इसमें सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। वीडियो जो होगा काफी इंपॉर्टेंट होगा, वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। सबसे पहले जो पीडीएफ है उसके बारे में मैं आपको बता दूं, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, लेकिन अभी जो है पीडीएफ में आपको क्या लिखा हुआ मिला है, मतलब क्या कैसे दिया गया है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं। एक मिनट लगेगा समय, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में भी आपको जानना जरूरी है। वहां पे जाइएगा तो परेशान नहीं होइएगा, हेजिटेट नहीं होइएगा, और अभी से जो है माइंडली फिजिकली उस तरह से तैयार होके जाइएगा, ठीक है। चार टेबल बनाया गया है, चार टेबल में जो है तीन तीन सब टेबल बनाए गए हैं, माने हर एक टेबल पे तीन सब टेबल मिलेगा। ये जो है भीड़ को कम करने के लिए बनाया गया है, ठीक है। और ये जो एक टेबल के अंडर में जो तीन टेबल है, तीनों टेबल पे जो है सेम काम होगा। इस तरह क्या होगा कि आपका जो भीड़ है वो कम होगा। रोज 120 लड़के को बुलाया गया है, आपको भी पता है। तो देखिए फर्स्ट टेबल पर जो है आपका उपस्थिति काउंटर होगा, मतलब जाइएगा तो आपकी उपस्थिति देखी जाएगी कि आप एब्सेंट है कि प्रेजेंट है, बस इतना ही। आपका एडमिट कार्ड, मतलब एडमिट कार्ड कहने का मतलब ये है कि जो रनिंग वाला आपका एडमिट कार्ड होगा, हो सकता है उसको देखा जाए, या जो आपको पास मिला हो उसको देखा जाए, या आपका आईडी कार्ड देखा जाए और आईडी कार्ड देखने के बाद से आपसे रोल नंबर आपका पूछा जाए और उसमें मिला के और उसके बाद से आपका उपस्थिति मतलब कि सिग्नेचर मरवा के पी लिखवा दिया जाए, बस इतना ही काम होगा एक काउंटर पे, ठीक। दूसरे काउंटर पे जाइएगा तो दूसरे काउंटर पर जो है आपको अभिलेखों की जांच होगी, मतलब आपका डॉक्यूमेंट्स जो होगा उसकी जांच की जाएगी। जो भी डॉक्यूमेंट्स है, डॉक्यूमेंट्स से रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना दिया है, उस वीडियो को जाके आप लोग देख लीजिए। एक एक चीज आपको लेके जाना है। और एक चीज यहाँ पे बता देता हूँ, आप लोगों का क्वेश्चन रहता है कि सर आईडी कार्ड कौन सा लेके जाए, PAN card, Aadhaar card, voter ID card, कोई भी आईडी कार्ड ले जाओ। आईडी कार्ड वैसा ले जाना जिसमें कोई भी चीज गड़बड़ ना हो।
गड़बड़ रहेगा तो थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि ये तुम्हारा गड़बड़ है, ठीक। तो वैसा ले जाना जिसपे तुम्हारा फोटो हो और उसके बाद से जो है उसमें कोई गड़बड़ ना हो, तुम्हारा एड्रेस वेड्रेस सब सही हो, ठीक। वैसा ही आईडी कार्ड लेके जाना, चाहे वो आपका पैन कार्ड हो, चाहे आधार कार्ड हो, चाहे वोटर आईडी कार्ड हो। कोशिश करना आधार कार्ड लेके जाए, काफी बढ़िया रहेगा, उसमें सब कुछ देखने को मिल जाता है। तीसरा जो काउंटर होगा आपका, फोटो, हस्ताक्षर एवं शारीरिक पहचान चिन्हों की जांच की जाएगी। मतलब जो आपने फॉर्म भरा था उसमें जो शारीरिक पहचान डाला था आपने, उसकी जांच की जाएगी, ठीक है। यहाँ पे आपका जो है फोटो हस्ताक्षर होगा, आपकी शारीरिक जो चिन्ह है, कोई पहचान है, उसकी जांच की जाएगी। तो आपका फोटो देखा जाएगा, आपका सिग्नेचर मिलाया जाएगा और यहाँ पे जो है हो सकता है कि आपसे एक दो फॉर्म भी भरवाया जाए इसी काउंटर पे, हो सकता है, ऐसा पॉसिबिलिटी है। लेकिन ये काम आपका अगर आज नहीं हुआ तो नेक्स्ट दिन होगा, किसी और अगले दिन बुला के आपसे ये काम करवाया जाएगा, क्योंकि आपको दो तीन फॉर्म भी भरना होता है। तो ये आपका ये तीसरा काउंटर पे हो सकता है, या हो सकता है कि किसी अगले दिन बुला के ये चीज करवाई जाए। चौथा जो काउंटर होगा आपका शारीरिक माप काउंटर होगा, मतलब कि यहाँ पे जो है आपका हाइट, चेस्ट, वेट मेंश्योर किया जाएगा। लड़कों का जो है हाइट प्लस चेस्ट मेंश्योर किया जाता है और लड़कियों का जो है हाइट प्लस वेट मेंश्योर किया जाता है, ठीक है। तो ये दो चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो ये आपका चार काउंटरों पे इस तरह से चीजें देखने को मिलेगी। जो आपके फायर ऑफिसर होंगे डीआईजी रैंक के, उसी, उन्हीं के सुपरविजन में ये सारा काम होगा। उनको बोला जाता है, आप जान लो ये चीज आपके बड़े अधिकारी होंगे, निर्देशक सह राज्य अग्निशामक पदाधिकारी इनका नाम होगा, मतलब director cum state fire officer इनका जो है अंग्रेजी में नाम होता है। ये अधिकारी होंगे जो आपके सबसे बड़े अधिकारी होंगे और यही आपके नियुक्ति पदाधिकारी होंगे। इन्हीं के सुपरविजन में जो है आपको नियुक्ति लेटर मिलेगा और आपका जो नियुक्ति लेटर मिलेगा इन्हीं का उस पे जो है सिग्नेचर होगा, ठीक है। तो ये सारा काम आपका होने वाला है, ये चार तरह का काम होने वाला है। देखिए आप लोगों का बहुत ज्यादा क्वेश्चन रह रहा, हर तरह का क्वेश्चन रह रहा, तो थोड़ा उसके बारे में भी हम लोग बात कर लें। सबसे पहले ये चीज आप लोगों का क्वेश्चन रह रहा कि क्या सर उसी दिन मेडिकल हो जाएगा, उसी दिन तमाम प्रक्रियाएं हो जाएगी? तो जी नहीं, आपको चार चीजें दिया गया है, चार चीज करने में ही जो है आपका शाम हो जाएगा। तो ये चार चीज होगा, उसके बाद से जो है आपका फर्दर इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा कि आपका मेडिकल कब से होगा, आपका मेडिकल कब से होगा, आपका पुलिस वेरिफिकेशन कब से होगा, ये दो चीजें आपसे बताई जाएगी। और दो चीजों में जैसे आपका पुलिस वेरिफिकेशन है उसके लिए जो है आपसे एक फॉर्म भरवाई जाती है। तो वही चीज मैंने आपको बताया, हो सकता है कि तीसरा काउंटर पे आपसे वो एक फॉर्म भरवाया जाए या उसके लिए आपको फिर से एक अलग डेट पे बुलाया जाए, इस तरह से चीजें देखने को मिल जाएगी। लेकिन आपका जो है ये प्रोसेस सभी लड़कों का सत्रह तारीख तक चलने वाला है, ठीक है। तो हो सकता है कि बीच में एक और काउंटर कोई बनाया जाए और उस पर जो है दो चार दिन बाद से मतलब एक और एक्स्ट्रा काउंटर बना के और ये सब, ये सब जो है प्रोग्राम सेट किया जाए। देखिए क्या होता है आगे, आप लोग जाइएगा, आप और 20 तारीख को ही सब क्लियर हो जाएगा, 20-21 तारीख को सब कुछ पता चल जाएगा कि कैसे क्या क्या चीजें हो रही है और मतलब क्लियर पता चल जाएगा। तो जिनका भी 20-21 को है थोड़ा सा कॉन्शियस माइंड से जाएंगे, बाकी 21 के बाद से जिनका होगा उनको तो लगभग सब कुछ पता चल ही जाएगा कैसे क्या होगा। मैं अपने वीडियो के माध्यम से जो है आपको अपडेट कर दूंगा कि बिल्कुल कैसे क्या हो रहा है। जैसे ये लेआउट बनाया गया है बिल्कुल ऐसे ही आपका जो है काम होने वाला है। ठीक, कुछ लड़कों का कमेंट ये आ रहा कि सर अगर हम एक दो दिन लेट से जाएं तो क्या होगा। तो जी बिल्कुल आपको एक दो दिन लेट नहीं जाना है, जिस दिन आपका दिया गया है उसी दिन जाना है। अगर इन केस बाई चांस अगर आप छूट जाते हैं तो उनके लिए भी जो है कोई ना कोई जो है कॉलम बनाया जाएगा, लेकिन अभी जो है कोई चीज ऐसा देखने को नहीं मिला है नोटिस में। ठीक है, इस बात को मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ रहे होंगे। और अगर पिछली वैकेंसी की बात करें जैसे Bihar police, बिहार Daroga, तो उन सब वैकेंसी में जो है आपको एक एक्स्ट्रा कलम देखने को मिलता है, मतलब कि जो लड़के छूट जाते हैं उनको दो दिन एक्स्ट्रा बुलाया जाता है। तो हो सकता है कि सत्रह तारीख तक सबका हो, फिर जो लोग बचे हैं सत्रह तारीख के बाद अठारह उन्नीस को उन लोगों को बुला लिया जाए, ऐसा भी हो सकता है। ठीक है, लेकिन आपको जो है अगर आज आपका है, आज आप नहीं गए तो सोच रहे हैं कि कल जाके करा ले, तो ये संभव नहीं होगा। आपको जो है एक एक्स्ट्रा डेट देखने को मिलेगी जो आपको नोटिस के माध्यम से ही मिलेगा, लेकिन अभी तक इसकी कोई जानकारी नहीं है। इसलिए जिनका जिस दिन है उस दिन बिल्कुल जाना है, नहीं तो आप एब्सेंट हो जाएंगे तो फिर एक आपका जो है अलग प्रोसेस चालू हो जाएगा। तो इसलिए जब जिसका है उस दिन आप जाओ। ठीक है, पीडीएफ जो है आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, cop_Pkpandit सर्च करोगे Telegram पे तो हम मिल जाएंगे, या डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो उसका लिंक मिल जाएगा, उसके थ्रू जाओ और उस नोटिस को डाउनलोड करो और उसमें देखो कि तुम्हारा कब रोल नंबर है और किस डेट में पड़ रहा, उसी डेट में जाओ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि सर मेरा हाइट कम है, क्या डिजिटल जो हाइट नापने वाली मशीन होती है उससे नापा जाता है? तो देखिए आपका अगर हाइट फिजिकल में पुर गया है तो वहां भी पुर जाएगा, कोई दिक्कत आपका होने वाला नहीं है। ठीक है, तो वहां भी आपका हाइट पुर जाएगा। आपका डिजिटल क्या होता है, नॉर्मली आपका हाइट जो नापा जाता है तो आप डिजिटल बोल सकते हो या नॉर्मल बोल सकते हो, उसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होती है। आपका जब हाइट यहाँ पुर गया है तो वहां भी पुर जाएगा, कोई परेशानी नहीं होगी। क्वेश्चन है कि डीवी के कितने दिन बाद जो है आपका मेडिकल हो जाएगा, ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो डीवी के दिन ही आपको बता दिया जाएगा कि आपका मेडिकल कब से कराया जाएगा। आप पूछ लेना यार, अगर आपको नहीं बताया जाता है तो पूछ लेना वहां पे कि सर आपका मेडिकल कब कराया जाएगा। लेकिन इतना रहता है कि आपका जो है एक मंथ, मतलब जो योगदान का समय है, इसी में आपका जो है सारा प्रोसेस करवा दिया जाए। लेकिन लड़कों की संख्या ज्यादा है, सेंटर एक है, तो हो सकता है कि सबका पहले क्या किया जाए कि ये योगदान वाला काम कर दिया जाए, उसके बाद से जो है मेडिकल का प्रोसेस कराया जाए। क्योंकि Fireman में आपको भी पता है मैन, मैन पावर बहुत कम है, ढाई तीन हजार ही लोग हैं अभी फिलहाल में, और सभी लोग जो है अपने अपने पोस्ट पे कार्यरत हैं, और दूसरे लोग तो आएंगे नहीं तुम्हारा मेडिकल करवाने या तुम्हारा जो भी सारा कार्य है उसको करवाने, उस, उसी में के लोग जो है नियुक्त होंगे और उन्हीं के द्वारा जो है सारा काम करवाया जाएगा, मतलब जो भी नोडल अधिकारी के तौर पे होंगे वे करवाए जाएंगे। ठीक है, तो हो सकता है कि आपका जो है सारा योगदान करने के बाद मेडिकल कराया जाए, या हो सकता है कि सभी लोग अगर मान लेते हैं कि ज़्यादा संख्या में अधिकारी को नियुक्त कर दिया जाए तो ये भी तुम्हारा प्रोसेस चलता रहे और उसके बाद से जो है मेडिकल वगैरह का भी प्रोसेस चलता है। तो जाओ पहले बीस इक्कीस को ही सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि मेडिकल कब होगा, क्या चीज़ होगा, ठीक है। आपको सारी कुछ अपडेट उसके बाद मिल जाएगी। पहले बीस इक्कीस को चालू तो होने दो, फिर उसके बाद देखते हैं आगे इसके बारे में बात करेंगे। एक का क्वेश्चन है कि चश्मा लगता है तो क्या दिक्कत होगी? तो देखो चश्मा लगता है तो ये तो कोई आपके अंदर विकृति होगी तभी तो चश्मा लगता है। तो चश्मा लगता है तो थोड़ा सा आपको कॉन्शियस रहना पड़ेगा, आपको जो है अपना वहां पे बेस्ट जाके देना है जब भी आपका मेडिकल होता है, ठीक है, क्योंकि मेडिकल आपके डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर वो स्ट्रिक्टली चेक कर दिया तो आपको रीमेडिकल दे सकता है अगर आपको चश्मा लगता है तो। पहली बात एक और चीज बताना चाहूंगा कि चश्मा आपका लगता है तो उस दिन मेडिकल वाले दिन जो है आपको चश्मा पहन के बिल्कुल नहीं जाना। बात को ध्यान रखना, चश्मा पहन के बिल्कुल मत जाना। बाकी आ, क्या बोलते हैं अपना वहाँ पे जाके अपना बेस्ट देना और जो है वहाँ पे आपका सिक्स बाई सिक्स एक आंख को देख चेक किया जाता है, जाहिर सी बात है दूर डिजिट रहता है उसको पढ़वाया जाता है। तो आपको अगर ऐसा प्रॉब्लम है तो हो सकता है कि आपको रीमेडिकल मिल जाए, लेकिन इतना बार जान लेना कि आप जो है बाहर नहीं होगे, आपको रीमेडिकल तक जो है फाइनली फाइनली रख लिया जाता है, परेशानी नहीं होती, बस पॉजिटिव रहो और जो है अपना वहां जाके बेस्ट दो। ऐसे मैंने मेडिकल से रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया है, उस वीडियो को जाकर देखोगे तो उसमें मैंने और भी क्लियर कट बातें किया हुआ है, उससे और भी जो है आपका बहुत सारा चीज क्लियर हो जाएगा, ठीक। एक क्वेश्चन है कि क्या सर डॉक्यूमेंट सारा जमा हो जाता है? तो जी बिल्कुल आपका डॉक्यूमेंट जमा होगा, लेकिन उस दिन जमा नहीं होगा। जिस दिन आप योगदान कराने जाओगे उस दिन जमा नहीं होता है, आपका ज्वाइनिंग हो जाता है। ज्वाइनिंग के बाद जो है एक बार आपका डॉक्यूमेंट्स देखा जाता है, वहीं आपका सबमिट किया जाता है। दो तीन डॉक्यूमेंट्स जो है आपका सबमिट किया जाएगा, उसमें से मैट्रिक इंटर का जो है डॉक्यूमेंट्स होगा दो दो, तो उसको सबमिट कर लिया जाता है क्योंकि उसका जो है वेरिफिकेशन किया जाता है। आप जो है एक डेढ़ साल बाद जो है एप्लीकेशन के माध्यम से उसको निकाल सकते हैं, एप्लीकेशन लिख के जो है आप उसको ले सकते हैं, या बीच में भी आपको जरूरत पड़ जाए तो उसको ले सकते हैं। तो अभी आपका जो है डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं होगा, जब आपको ज्वाइनिंग लेटर आपके हाथ में दे दिया जाएगा और जब जो है आप ज्वाइनिंग करने जाओगे तब जो है आपका डॉक्यूमेंट्स लेके जमा कर लिया जाता है, ठीक। तो अभी जो है आपका डॉक्यूमेंट जमा नहीं होगा, अभी आपका डॉक्यूमेंट दो तीन बार जांच होने वाला है। एक जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये स्पेशली जो है फीमेल के लिए है कि जो एक कोई प्रेग्नेंट लड़की है उसका क्या सीन होने वाला है वहां पे, मतलब उसका ट्रेनिंग होगा, मेडिकल होगा, क्या कैसे होगा। तो देखिए जो भी फीमेल कैंडिडेट अगर प्रेग्नेंट पाई जाती है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आपकी ज्वाइनिंग कराई जाएगी। रही बात आपकी ट्रेनिंग की, तो ट्रेनिंग में भी जो है आपके ऊपर विचार किया जाएगा, वो अधिकारियों के ऊपर डिपेंड करता है। हो सकता है कि आपको ट्रेनिंग आपका एक्सटेंड कर दिया जाए, ठीक है, इस तरह से कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी, लेकिन आप बाहर नहीं होइएगा। तो आपको ज़्यादा नहीं सोचना है, आप जाइए, आप आराम से जो है आपका जो भी प्रोसेस हो रहा करिए, मेडिकल हो रहा मेडिकल दीजिए, फिर जब आपकी ट्रेनिंग की बारी आएगी तब जो है आप फाइल करिएगा कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, मैं ट्रेनिंग नहीं कर सकती। इस तरह से आप वहाँ पे जो है एप्लीकेशन डालिएगा तो आपके बारे में जरूर विचार किया जाएगा, ठीक। इससे रिगार्डिंग जो है आपको परेशान नहीं होना है, अब आपको जो है कोई Naukari से बाहर निकालने वाला नहीं है।
तो यही तमाम सारी चीज़ें आपका होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। और जिनको भी जो है पता नहीं चल पा रहा कि हमारा कब है भाई, तो वे जो है आप Telegram पे जाएं और जो है उस पीडीएफ में जाकर देखें। बिल्कुल वो जो पीडीएफ है आपको ऑफिशियल है, भले वो आपको ऑफिशियल किसी वेबसाइट पे देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वो जो है ऑफिशियल है। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप जो है फायर ऑफिस पटना चले जाओ, वहाँ जाओ, ऑफिस में मिलो। ऑफिस टाइम क्या बोलते हैं 10 से 6 के बीच में जाना, वहाँ पे जाके और किसी भी अधिकारी से वहाँ पे मिल के जो है आप लिस्ट में अपना नाम चेक कर लेना और वहाँ से जो है आप कंफर्म कर लेना। आपको जो है इस पे कंफर्म नहीं हो रहा तो आपको इस पे विश्वास नहीं हो रहा तो वहाँ भी जाके आप पता कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब जब Naukari की बात है यार तो जो है आपको थोड़ा सा भागा दौड़ी तो करना ही होगा, ठीक। चलिए, इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन क्वेरी होगा तो आप उसको जो है आप लोग पूछना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ही नहीं भूलना है। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं कोई अगले नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।